और अचियए नमस्काव दोस्तों आद ने पहुंच चुके हैं माल रोड रोड और लिखाते हैं आपको माल रोड का बने जारे जांदर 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 न उपिछ स्प्रकारा जाए और सिसंदा हो चबाए राद करी आट कि यह इन कुलिए माल रोड़ की दलियों में रूप देप यह है माल रोड़ का पॉस्ट आफिस और जो रहती शानदार है और यह है माल रोड़ का प्यस्वल का आफिस तो यह है यह रात प्रिक नजारा कि आशानदाल फ्लाइटिंग हो रही है देखे राल फ्लाइटे जग मागा रही है तो ताफी देखने लाइक पच्छानदार है और देख इस बिल्ली को किस तरह फ्लाइटिंग से सदाए गया यह हमारे साथ ही जा आगे चल रहा है आप पो लेके चलते हैं एक परदर्षणी गंदर जो यहां की लोकल फूड कोड परदर्षणी है और यहां के लोकल जो फूड परदर्षणी है और तो दिखाते हैं आपको बताते हैं उनके बारे में और यह आगे बारत का आनबान प्रंगा तो इस सामने देख रहे हैं यह देखी प्रंग के शानदा ले रहा है तो देखी रहे हैं तो देखी रहे हैं तो देखिए तरंगा के इस प्रटार ले रहा है जो शानदार रात का द्रश्च है और यह थंड़ी काफी अच्छी कासी अभी तो देखिए कैसे प्रियाटक आनद ले रहे हैं सर्वी का और अभी आपको लेके चलते हैं फूड कोट यह सामने आगया फूड कोट कोट सलते हैं अधर पर दिखाते हैं आपकों कि मतल के पकवान हैं उनके बारे में हैं तो गोस्तों यहाँ पर सर्दी काफी तेज हैं तो देखिए हमारे आगे तर्वे मिट्टी की नाख लाल उच्छी की सर्दी का रहा हैं जो कि बिट्रिस का लिन है और अब आपको दिखाते हैं यहां का फूड कार्णीवल किम एरा फूड कार्णीवल दोस्ता हम अंदर तो आच चुके लेकिन परदस्नी है यह इसका का जो समय वह अंतिम अगारते प्रणा यानी रात के अधिक लास प्रना और यह रेडी हो जाने के लिए राट समेश का बस कुछ सी मिन्टों के बाद यह बन्न हो जाएगा और इसमें आप देखोगे यहां पर हिमाचल के डिस्टिक वाइज फूड काउंटर लगे हुए हैं यहां पर जो जैसे इस डिस्टिक का जो पेमस चार्ट है वो लगा हुआ है जो भी पकवान है पेमस वाका वो यहां पर लगा हुआ है हिमाचल सरकार की तरफ सी किया जाता है दोस्तों है हिमाचल के फूर्ट आयो कि करें शुब्स करना तरह तमरें ये विंजनों का आर्फार, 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 आर्फार माहिवे, माहिवे माहिव, माहिव.. बालते हैँ चेक करते हैं और दोस्तों हम में लिए सर्चों को साँख ₹कर्टेगлю hyvin DOC जेख तो पीका को Shandar रहा है आपको सर्चोदी साख अंतर सारा गी डाला वाया है जो खाफी है तो इसलग रही है सब्जी जान लोकल लेंगवजी स्कुछ शाग बले अतर सब्जी मोटि और बर्फुर सर्दी का बस्त पानन लेते हुए सर्चोदी साग मत्कीरोटी ते विशे महा ने वाज जलिवी करेंगे पर आपको बताएंगे तांदा रहा है जलेबी रबडी एक नम्मार है वाइड दोस्ता हमने है अधर बूंब वाम के अच्छे से अपता देश्मला के बारे में दोस्तों मॉल्रोड आने के दो रास्ते एक तो सिड्डिय के द्वारा और एक लिप्ट के द्वारा जो की लिफ्ट के द्वारा जो चार्जिबल होता है बीस रुपे पर पर संद बात करें की जो साफ सपाई की जहां पे प्लास्टिक बिल्कुल बहन है और इसको काफी अच्छी तरीके से मैंटेन कर रठा मॉल्रोड को काफी शांदार है और यह सक्ते में एक दिन बंद रहता जो की संडे अगर आप गोमना आना है तो करव्या संडे को ना है यहां पे जो की बंद रहता है और हमेशे काफी यहां पे वीड़ बार अच्छी कास मिल जाती है देखिए किस परकार शांदार शांदार यहां पर दुकाने से जी है तो काफी है नेने ट्रेडिशनल अपने पर जो आइटम सो रखते हैं करने के लिए और देखते हैं हमार मिट्टो जी कुछ खरिद्दारी के लिए पहुंच चुका है यहां पर शांदार शांदार केप्स केप्स मिल रही है यहां पर शांदार सी गरम कपड़े केप्स ओ यह गंजुने लगा लिए केप्स तो दोस्तों यह नाइट ओल्डे का लगी मुझा दे का अलग मुझा है रात को मस्त लाइटिंग का लग मुझा होता है मुझा देखने का यहां से अगर माल रोड से आप से मला का पुरा व्यू देगी माल रोड का तुट है यहां से सिटी का पुरा व्यू क्रिस्टल के लिए नज़ा आता आट आटको मस्त चम चमाती होई लाइटिंग छोटा सा से रह विसे सिमला ज़्यदा बड़ा है नहीं बट है बहुत ज़्यदा कौप शुरुत है अब बाल रोड पर आपको टोफ लग्जरी फ्रेंड मिलेंगे और नीचे वारी जो यह रोड है इसका नाम तो मेरे को पता नहीं है इस पर आप लोग मिलेंगे कौन इसी रोड भई लॉर लॉर उस पर आपको तोड़े मतलब ऐ अच्छे आइटम मिलेंगे जो कभी शांदार होते हैं तो वही आपको लेके चलते हैं नेक्स दुखान पर और यहां पर फूड फूड भी मस्ट एंजोई कर सकते आप यहां पर लग शांदार शांदार ट्रेडिशनल फूड मिलता है ठेले वालों के पास मस्ट अगर आप कुछ खाना चाहो तो अच्छा काचा मिलता है और अब है रख यार नकार आप एक अज़िए यृवर कॉछ नजर का ले रहा कि को इसकर नहीं है अगर अगर यह की कार्वन दोपा अपर अब थूख़ हैं अगर यह अगर आप यह आपको लिग चलते हैं नीचे कि यहां पर भी एक अच्छा सा रेश्टोरेंट अगर कभी आप आओ यहां पर प्राइक चर्च के पास में यह यह और यह जो चर्च आप देख रहे हैं यह अंग्रीजों के जमाने का चर्च है अंग्रेज जब इंडिया पर सासन करते थे पहले तो सिम्ला उनकी ग्रिस्म का आपी दिनों तक सिम्ला के आसपास के कहीं इलागे पंजाब रिजरी में आते हैं उर्व पर आप देख रहे हैं यह जाकु टेम्पल जो रात के सुए काफी जांदार ना जारा और यह आच चुकी है अंग्रेजों के जमाने की चर्च जुका भी शांदार है देखी किस परकार यहां पर लाइटिंग की गई है और किस परकार लो तो वैसे करीब रात के 10 का सब्सक्राइम उसका है तो करीब गरी मार्केट क्लोज उने पर है अब आपको नीचे लेकर चलता है अ है आवन ने देज आप के लास रात का नजारा भी तूछ अलग ही होता है तो दोस्तों अब चलते हैं अपने ओटल की और आप अब बाल रोड जे करीबन अपना वोटल ने डो गिलम्मेटर के आप तो आप चलते हैं दो कि मस्त ट्रेकिंग करते हुए और अमारे के लाज जी ने बाबी जी के लिए अच्छे से सोल ले लिए और यह कुछ गिफ्ट की सोप है इस रोम में अगर आप नीचे देखोगे तो यहां पर तोड़ी कोश्टली सोप मिलेगे आपको ब्रैंड वाली यह जो लेट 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 अब यह देगनी देख रहे हैं खाने के लिए कुछ अबर कुछ ऊपन होगा तो खा लेंगे वरना होटल पर आएंगे अब अब आपको दिखाते हैं फोर्चनर मिनी फोर्चनर मिनी फोर्चनर मर्सडीज भी यह वहाँ यहां ते अभी हाँ आपकर रहा है अब नहीं अब सब लेगा है यह थोटी आकर्टी में परजीगा अब तो यह देखिए आज चुकी हमारी फोर्चुने सामने तो दोस्तों समय उचुका ग्यारा बजे के आस पास और यहां से पब्लिक भी दिर दिर है अपनी ओट लोगे और प्रस्तान कर रही है रात करना जा रहा है कापी ब्लूटीफल होता है लाइटिंग देखो कि आप आप शांदार लाइटिंग कर रहे हैं अच्छे से सजा रहा है पूरे मार्केट को देखे क्या ही नजा रहा है सिम्ला सेर का तो दोस्तों तो दोस्तों अब निकलते हैं होटल की और आप भी समय हो चुका है और दोस्तों फिर मिलते हैं आप से नई वीडियो के साथ और के टाटा बाई बाई आप कर दो